करनाटक में जेन आचारी मुनी कामकुमार नंदी जी महराज की नरशन्स हत्या की विरोध में गुरुवार को सकल जेन समाज ने मुख्याले पर मौन रैली निकल कर विरोध दर्ज कराया पोस्ट आफिस चोराहस निकली रैली में बड़ी संख्या में समाज जन शामिल हुए इसमें बड़ी संख्या में महिलाएं और बच्चे भी शामिल हुए सकल जेन समाज ने SDM कारेले पहुच कर रास्टपती के नाम ग्यापन सौप कर मुनी जी की नरसं सहत्या के आरोपियों को कड़ी सजा और घटना की उच्च इस्तरिय जाज की मांग की समाज जनों ने बताये कि करनाटक में पिछले दिनों जेन मुनी आचार इस्तरी की नरसं सहत्या की गई है हमने मोन रैली निकल कर इस घटना का कड़ा विरोत प्रदर्शन किया है हमने ग्यापन के माध्यम से मांग की है कि घटना की उच्छ इस्तरिय जाज की मांग की है घटना के पीछे कौन है इस बात का खुला सा हो पाए और दोश्यों को कड़ी सजा मिले ब्यूरो रिपोर्ट खरगाउन कि उपलक्ष में हम लोगों ने मौन रैली का प्रदर्शन किया है और हम चाहते हैं कि इस केस के उपर जल्द से जल्द सुनवाई की जाए और विद्रोहियों के प्रती कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए यह जूनी जे अन्शु जेन मानिये इस्जिय मोदे को ग्यापन दिया है पाँच छुलाई 2023 को करनाटक में दिगंबर जेन सल्द आचारेक कामराज मुनी जी महारा साब 108 के जिस प्रकार से निर्मन हत्या की गई उनके सरीर के तुकले तुकले करकर उने बोर्वेल में डाला गया इस प्रकार की जगन ये हत्या नक्यवल प्रदेश उर्देश के लिए दुखत घटना है लेकिन जिस प्रकार से करनाटक में कांग्रेस के शाशन में ये घटना हुई है समस्त जयन समाज को जगजोर दिया है और जयन समाज ने सकल में हिन्दू सकल समाज के बेनत अले आजफरगौन में हमने ग्यापन दिया है इस में राष्ट्र पती जी प्रदान मंतरी जी जेन आयोक का गठन किया जाए और इसकी उच्छ इस तरही जाच हो और शिक्र न्याय के लिए इसको तोरित फास्ट ट्रेक में या न्याय ले कहतीत होकर रिस्परकारवाई हो इसके मांग करते हैं लाली जेन्स रिसन अध्यक्ष वर्दमान जेन्स वर्दमान जेन्स वर्दमान जेन्स वर्दमार इसकारवाई हो इसके लिए और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भिना पुले